हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. क्या आप भी उन लोगों में से हैं जो दिन में सारा दिन जब जितनी चाय मिल जाए उतनी चाय पी लेते हैं, या कॉफी चलते फिरते ऐसे ही पीते रहते हैं, या फिर आपका कोई भी मील, कोई भी खाना जो होता है आमतौर पे चाय या कॉफी के बिना खत्म नहीं होता? उठते ही आपको चाय चाहिए, आ, सोने के पहले आपको चाय चाहिए। क्या ऐसा भी आपके साथ होता है? अगर ऐसा जो है आपके साथ होता है तो भैया आपके लिए एक बुरी खबर है। भारत की एक मेडिकल संस्था है ICMR, जो भारत की सरकारी संस्था है, Indian Council for Medical Research, Bharat में मेडिकल रिसर्च में सबसे बड़ी संस्था है। उसकी एक रिपोर्ट आई है और अपनी रिपोर्ट में ICMR ने यह कहा है कि अगर आप ज्यादा चाय या ज्यादा कॉफी पीते हैं तो आपको गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती हैं। एग्जैक्टली ICMR ने क्या कहा है इस रिपोर्ट में मैं आपको बताऊंगा अगले 10 मिनट में, लेकिन उसके पहले आपको बता दूं कि भाई हमारा P2I batch जो है वो शुरू हो रहा है 17 तारीख से और अब से कुछ घंटे बाद हमारी सेल जो है वो खत्म हो जाएगी। तो 15 मई तक सेल लगी थी, जिसके तहत आप एजे लाइव कोड जो मेरे नाम पे आधारित है वो कोड लगाकर आप इस बैच से छब्बीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में जुड़ सकते हैं। ठीक है, ये दाम आपको मिलेगा अगर आप हमारे इस बैच से आज जुड़ेंगे और एजे लाइव कोड लगाएंगे। बैच 17 तारीख सुबह 8 बजे से शुरू है। रोज 3 घंटे की live class, mentorship, daily practice questions, pre और मेंस दोनों के साथ के साथ आपको मेंस के क्वेश्चंस का इवैल्यूएशन और आपको जो है 18 प्रिंटेड किताबें और आपको अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो आपको दिल्ली बुलाया जाएगा। आपका रहना, खाना, पढ़ना सब इसी फीस के अंतर्गत होगा। ये सारी चीजें आपको मिलेंगी अगर आप P2I batch से जुड़ेंगे। आज आप छब्बीस नौ सौ निन्यानवे में पा सकते हैं, तो तुरंत इस बैच से जुड़ जाइए। चलिए अब एक बार अपनी चर्चा की फटाफट शुरुआत करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि भाई ICMR ने कहा क्या है। तो ICMR जो है, सबसे पहले इस बात को समझते हैं, Indian Council for Medical Research, ये जो है ये भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय के अधीन एक बॉडी है। ये एक सरकारी संस्थान है, ये बात भी याद रखिएगा, कोई निजी संस्थान नहीं है, ये एक सरकारी संस्थान है, सरकार ही इसको फंड करती है और ये स्वास्थ्य मंत्रालय के अधीन आता है। ये संस्थान जो है ये स्वास्थ्य मंत्रालय को रिपोर्ट करता है। स्वास्थ्य मंत्रालय के साथ जो बहुत सारी बॉडीज अटैच्ड हैं, उन स्वास्थ्य मंत्रालय के जो आ, आ, अंग हैं, उन अंगों में से एक ये भी है। हाँ जी, तो स्वास्थ्य भारत सरकार का स्वास्थ्य मंत्रालय जो है वो इसका नियंत्रण करता है। तो इन्होंने अपनी एक रिपोर्ट में क्या कहा है, इन्होंने कहा है कि भाई देखो चाय और कॉफी, क्योंकि हम यार ऐसा देश हैं, हमारे यहां उत्तर भारत में चाय बहुत पी जाती है, दक्षिण भारत में कॉफी बहुत पी जाती है। तो इन्होंने कहा है चाय और कॉफी में कैफीन होता है। इनकी एक रिपोर्ट आई है, इन्होंने कहा है कि अगर आप चाय या कॉफी पीते हैं तो इन दोनों चीजों में क्या है, कैफीन होता है, और यह कैफीन जो है यह आपके शरीर में एक सीमित मात्रा तक ही ठीक है।
तो इन्होंने कहा है कि अगर आपको ज्यादा कैफीन होने लगता है, आप ज्यादा कैफीन अगर आप उसका आप सेवन करते हैं तो यह आपके तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है, आपके नर्वस सिस्टम को, आपके तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है और आपको इनकी लत लग सकती है। लत वाली आदत तो मेरे ख्याल से हम सबने देखी है जीवन में। जैसे मेरे साथ एक चीज है कि अगर मैं सुबह या तो चाय या कॉफी जो है एक बार ना पीऊं तो मेरे को सर में दर्द होने लगता है। ये लत मेरे को है, मैं ज्यादा नहीं पीता, दिन में दो, एक या दो बार पीता हूं केवल, लेकिन अगर वो सुबह वाला कप मेरे को नहीं मिले तो फिर मेरे को जो है सर दुखने लगता है और जो है तबीयत खराब हो जाती है। तो ये लत लगने की प्रॉब्लम जो है ये इसमें होती है और ये कैफीन आपको निर्भर बना देता है, आप फिर इसके बिना गुजारा नहीं कर सकते, ये एक नशे की तरह काम करता है, तो आप इस पर निर्भर हो जाते हो। इन्होंने अपने आंकड़े में क्या कहा है कि मानव को, ह्यूमन बॉडी जो होती है उसमें लगभग रोजाना 300 मिलीग्राम कैफीन तक काफी है। 300 मिलीग्राम से ज्यादा कैफीन नहीं होना चाहिए। और अगर आप चाय और कॉफी की मात्रा देखें तो एक सामान्य छोटे कप में जो 150 मिलीलीटर कॉफी आती है, 150 मिलीलीटर की अगर आप कॉफी का जो सामान्य कप होता है, अगर आप उस कप में कॉफी पी रहे हैं तो उस 150 मिलीलीटर कॉफी कॉफी में अगर वो ब्रू करके बनाई गई है, जो पत्तियों को चाय कॉफी को ब्रू करके बनाया जाता है बिना उबाले, तो इस कॉफी में 80 से 120 मिलीग्राम तक कैफीन होता है। यानी कि तकरीबन आप 2 से 3 कप तक तो पी सकते हो, उससे ऊपर अगर आप पी रहे हो, क्योंकि मैं ऐसे बहुत लोगों को जानता हूं जो सारा दिन कॉफी पीते रहते हैं, तो यार ये आदतें आपके लिए बहुत नुकसानदायक, बहुत जानलेवा हो सकती हैं, बहुत खतरनाक ही आपके लिए हो सकती हैं। अगर आप इंस्टेंट कॉफी पीते हो तो इंस्टेंट कॉफी जो होती है, जो आप तुरंत जो है आपकी नेस्कैफे वगैरह जो आती है, जो आप उबाल के तुरंत पी सकते हो, उसमें भी हर कप में 50 से 65 मिलीग्राम होती है। तो आप अगर कॉफी पीते हो तो आप इस बात का याद रखो कि उसकी क्वांटिटी जो है वो आपको सीमित रखनी है। चाय के भी कप में आमतौर पे यह माना जाता है 30 से 65 मिलीग्राम तक कैफीन है। तो 4 कप से ज्यादा चाय किसी भी स्थिति में आपको नहीं पीनी है, वो आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छी नहीं है। यह बात आप याद रखिए। 300 मिलीग्राम का लिमिट आपको बनाना ही पड़ेगा। और कप में ऐसा नहीं कि आप वो, कई लोग आजकल क्या करते हैं, वो बड़े-बड़े कप खरीद लेते हैं, उनमें भर के पीते हैं कि सर देखो एक ही कप हुआ। बेटा कप मतलब जो आइडियली जो चाय का कप होता है ना, छोटा सा जो होता है वो कप, वो 150 एमएल आप नाप लो, 150 एमएल कितना होता है उसको आप नाप लो तो आपको समझ में आ जाएगा। तो भाई उतना, उतनी कॉफी जो है, उतनी चाय जो है आप 2-3 कप से ज्यादा ना पिएं तो बहुत ज्यादा अच्छा है। इसके अलावा ICMR ने यह भी कहा है कि आप जब खाना खाते हैं तो खाना खाने के 1 घंटा, आप जब भी भोजन करें उसके 1 घंटा पहले या बाद में चाय या कॉफी ना पिएं।
ये उन्होंने बात कही है क्योंकि इसमें उन्होंने क्या कहा है, इसका वैज्ञानिक कारण दिया है कि चाय या कॉफी में क्या होता है, टैनिन होता है। और यह टैनिन क्या करता है, आपके खाद्य पदार्थ में जो भी आयरन होगा, आपके खाद्य पदार्थ में जो भी आयरन होगा उस आयरन से जुड़ जाता है, उस आयरन के साथ केमिकल कंपाउंड बना लेता है और आयरन को आपकी बॉडी अब्सॉर्ब कर सकती है। आयरन आपके शरीर के लिए बहुत जरूरी है, बात सही है कि नहीं है? तो आयरन को तो आपकी बॉडी चाहिए, आपकी बॉडी मांगती है आयरन, उसको अब्सॉर्ब कर लेती है, अवशोषित कर लेती है। टैनिन जब आयरन के साथ मिल जाता है तो उसको आपकी बॉडी अवशोषित नहीं कर पाती। ये बात समझ में आई कि नहीं आई? तो भाई क्या हो जाएगा, अगर टैनिन आयरन के साथ मिल जाएगा तो जो कंपाउंड बनेगा वो कंपाउंड आपकी बॉडी उसको अवशोषित करने में सक्षम नहीं होगी। तो इससे क्या हो जाएगा, वो आयरन जो है आपके वर्ज्य पदार्थों में, आपके मूत्र में, आपके मल में निकल जाएगा और आपकी शरीर में आयरन की कमी हो जाएगी। भाई आपने आयरन खाया, आपको लग रहा है भाई मैंने तो बहुत सारा आयरन खा लिया, लेकिन अगर आपने साथ में चाय या कॉफी भी पी तो यह याद रखिए कि वो आयरन आपके शरीर में अवशोषित नहीं होगा, वो सीधे सीधे निकल जाएगा और आपको अनीमिया जैसी तकलीफें हो सकती हैं। और आपको, आप डॉक्टर को जाके बोलोगे सर मैं तो बहुत खाता हूं आयरन, तब भी पता नहीं मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। तो यह उसका कारण है। ऐसा बहुत लोगों के साथ होता है कि बड़ा हेल्दी खाते हैं, सब खाते हैं, तब भी कहते हैं सर ये तो बड़ी प्रॉब्लम है, पता नहीं शरीर को लग क्यों नहीं रहा। ना लगने का एक इंपॉर्टेंट कारण यह है। इसके अलावा अगर आप जरूरत से ये करते हैं तो आयरन की कमी से आपको एक तो एक तो अनीमिया हो जाएगा, सही बात है। इसके अलावा आपको इसमें और क्या, हाई बीपी और हृदय की समस्याएं भी होने की संभावना है। हाई बीपी और हृदय की समस्याएं जो आपको इसमें हो सकती है, यह समस्या आपको देखने को मिल सकती है। हालांकि डॉक्टरों ने यहां पर यह भी कहा है कि अगर आप बिना दूध की चाय पीते हैं, जो ब्लैक टी होती है ना, बिना दूध की, उसमें दूध ना डालें, बिना दूध की चाय आप पीते हैं तो उसके कुछ हद तक स्वास्थ्य लाभ भी हैं। डॉक्टर्स ने यह कहा कि अगर आप, ICMR ने यह कहा है कि उसके अपने आप में स्वास्थ्य लाभ भी हैं। अगर आप बिना दूध की चाय पीते हैं उससे आपके खून का सर्कुलेशन बेहतर होता है। जो लाभ क्या-क्या बताए हैं, एक तो आपके शरीर में रक्त का प्रवाह सुधरता है, यह एक प्रमुख लाभ आपको बताया है। आपके शरीर का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बेहतर होता है। आपके यहां दिल की बीमारी बेहतर हो, नहीं होती, दिल की बीमारी आपको होने की संभावना कम होती है। तो ये एक लाभ इसका है कि दिल की बीमारी होने की संभावना कम होती है। पेट का कैंसर होने की भी संभावना को यह कम करता है, तो पेट के कैंसर को भी यह घटाता है, ऐसा देखा गया है। लेकिन डॉक्टर यहां पर भी ये कहते हैं, जो कि आमतौर पे मेरे विचार में खाने पीने की हर चीज को लेकर है, हर चीज ठीक ठाक ही होती है अगर आप मॉडरेशन में पिए। कि याद रखिएगा, अगर आप बिना दूध की चाय पी रहे हैं, ब्लैक टी पी रहे हैं, तो ये लाभ हैं, लेकिन कैफीन उसमें भी है।
तो कैफीन की जो प्रॉब्लम थी वो इससे भी आएंगी, टैनिन की जो प्रॉब्लम थी वो इससे भी आएंगी, ये आपको याद रखना है। तो आप पीजिए, लेकिन इसको भी एक सीमा के अंतर्गत ही पीजिए, ये बात भी वो कहते हैं। इसके अलावा डॉक्टर ये कहते हैं कि आप जब भी कुछ खा रहे हैं, आमतौर पे क्या देखा गया है कि लोग खाने के साथ कोई पेय पदार्थ लेते हैं। आमतौर पे हमने देखा है कि हमारे यहां कल्चर में, रेस्टोरेंट में भी ऐसा किया जाता है कि वो पूछते हैं कि सर आप ये खाना ले रहे हैं, साथ में कोल्ड ड्रिंक ले लीजिए या साथ में कोई जूस ले लीजिए, ऐसा होता है ना। ये कहा जाता है कि खाने के साथ कोई पेय पदार्थ लिया जाए। ICMR इससे भी आपको मना करता है कि जैसे नाश्ते के साथ ब्रेकफास्ट आप कहीं बाहर करने जाओ तो आपको कॉफी, ब्रेकफास्ट के साथ कॉफी चाहिए, तो इन चीजों के लिए भी ICMR मना करता है। और ICMR यह कहता है कि आप कोई भी लिक्विड अगर आप खाने के साथ लेना चाहते हैं तो कृपया पानी पीजिए। खाने के साथ आप केवल पानी पीजिए और कुछ मत लीजिए। बेहतर तो यह है कि आप कोई भी लिक्विड ना लें खाने के साथ, लेकिन अगर आप लेना भी चाहते हैं तो केवल पानी लीजिए, क्योंकि कोई भी तरल पदार्थ जो होगा वो आपके पेट के अंदर जो एसिड है, देखिए आप जब खाना खाते हैं वो आपके आमाशय में अम्ल में जाता है, एसिड में जाता है, तो आप कोई तरल पदार्थ लेते हैं तो वो उसकी एसिडिटी के साथ गड़बड़ करता है, जिससे आपका पाचन खराब होता है। तो बेहतर यह है कि खाने के एक घंटा पहले और एक घंटा बाद तक आप किसी भी तरह का पेय पदार्थ अगर आप लेना चाहते हैं, जरूरी है आपके लिए, तो आप पानी लें, पानी के अतिरिक्त अन्य पेय पदार्थ आप ना लें। यह बात ICMR आपसे कहता है। तो भाई आप में से जिस किसी को लत है चाय या कॉफी की, मैं आग्रह करूंगा कि ये तो वैज्ञानिक आंकड़े हैं भैया, इसको मान लो और अपनी आदतों को थोड़ा सा सुधारने की कोशिश कीजिए, ठीक है। आप बीमारियों से बच के रहना हम सबकी जिम्मेदारी है। ये रिपोर्ट आई है, इस रिपोर्ट को समझिए, इस रिपोर्ट पर गौर कीजिए और इसमें जो कहा गया है उस पर अमल कीजिए, ठीक है। अभी के लिए इतना, और भी कोई रिपोर्ट आएगी और भी कुछ आएगा तो आपको उसके बारे में मैं बताऊंगा। लेकिन जाने के पहले आपको बता दूं कि भाई 17 मई सुबह 8 बजे से हमारा P2I बैच शुरू हो रहा है। इस पे जो समर सेल लगी थी उसका आज लास्ट डे है 15 मई। एजे लाइव कोड लगा के छब्बीस नौ सौ निन्यानवे में आप अभी तुरंत जुड़ सकते हो। रोज 3 घंटे की live class, mentorship, daily practice question, pre और मेंस के, मेंस के क्वेश्चन का इवैल्यूएशन, टेस्ट सीरीज, 18 प्रिंटेड किताबें, और अगर प्री क्वालिफाई करोगे तो दिल्ली बुला के हमारे साथ रहना, खाना, पढ़ना सब इसी फीस में सम्मिलित। ये सारी सुविधाएं आपको मिलेंगी छब्बीस नौ सौ निन्यानवे में सिर्फ आज रात 12 बजे तक। तो एजे लाइव कोड लगा के इस बैच से आज के आज जुड़ जाइए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।